के सिद्धार्थ, आज हम लोग मौजूद हैं शाहगंज विधानसभा 365 जो VIP party है, उन्होंने रामानुज निषाद को टिकट दिया है, वो यहाँ से प्रत्याशी हैं और ये गांव शेरपुर पत्थरा है जो जनपद जौनपुर शाहगंज विधानसभा में आता है। यहाँ पर हमारे बीच में बहुत सारे साथी बैठे हुए हैं, लेकिन एक बहुत खास साथी हमारे बैठे हैं जो वाराणसी मंडल के प्रवक्ता भी, अयोध्या मंडल के मंडल अध्यक्ष हैं और प्रवक्ता भी हैं पार्टी में।
अयोध्या मंडल
तो सबसे पहले आप हमारे चैनल के माध्यम से जो है अपना परिचय दीजिए।
जी, झगरू राम निषाद, मंडल अध्यक्ष अयोध्या वीआईपी से।
तो सबसे पहला सवाल हमारा आपसे ये है कि जिस तरह से मात्र बहुत कम समय में VIP party का जो ग्राफ बढ़ रहा है, VIP party के साथ जो जन समर्थन जुड़ रहा है, क्या वो जन समर्थन आने वाले 7 मार्च को बरकरार रहेगा?
निश्चित रूप से बरकरार रहेगा। उसकी वजह है,
जी, क्या वजह है?
पिछले तकरीबन 10 साल से हम लोगों ने जय निषाद राज के नारे के साथ जो जय घोष किया है और उत्तर प्रदेश के तमाम जिलों में, तमाम गांवों में जो एक पार्टी, एक नेता, एक नारा, एक झंडा, एक निशान, ये पांच राजनीतिक हथियार से राजनीतिक ताकत और सत्ता को हासिल करने का ये जो क्रम चला है, उसी क्रम में तमाम ऐसे झंझावात समय समय पर भले आते रहे हैं, नेता भले बिकाऊ हो जाए, लेकिन ये समाज अब टिकाऊ होने जा रहा है।
चलिए, बहुत बढ़िया है, समाज टिकाऊ होना बहुत ज़रूरी है समाज के उत्थान के लिए। दूसरा सवाल हमारा आपसे ये है कि भारतीय जनता पार्टी और निषाद पार्टी का जो गठबंधन है, गठबंधन के जो प्रत्याशी यहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं रमेश सिंह, तो रमेश सिंह भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही थी जिस समय मुकेश साहनी जी जो है पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर फूलन देवी की मूर्ति को स्थापित करना चाहते थे, तो भारतीय जनता पार्टी के रहते हुए प्रशासन ने मूर्तियां नहीं लगने दिया, इस पर क्या कहेंगे?
अब ये तो बीजेपी भुगतेगी। हालांकि शाहगंज में निर्दलीय प्रत्याशी हैं रमेश सिंह जी, क्योंकि गोरखपुर में 323 ग्रामीण विधानसभा में वहाँ बीजेपी का प्रत्याशी कमल के फूल से लड़ रहा है और घनश्याम निषाद नाम का एक निर्दलीय प्रत्याशी भोजन भरी थाली से लड़ रहा है। तो, तो, तो ऐसा तो है नहीं कि डॉक्टर साहब का और उनका गठबंधन है तो दोनों दो दो प्रत्याशी लड़ेंगे। तो ये निर्दलीय प्रत्याशी हैं, लड़े कोई बात नहीं। रहा सवाल बीजेपी का, तो बीजेपी ने वादा खिलाफी किया है। हमारे लोगों को बुलाकर आरक्षण की बात किया था। 2014 में राष्ट्रीय मछुआ नीति बनाया था कि निषादों को आरक्षण देंगे, दुनिया भर के तमाम मंत्रालय बनाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन बेवकूफ़ बनाया। और सभी
नहीं, भारतीय जनता पार्टी तो ये कह रही है कि आप जो है सरकार बनाओ अधिकार पाओ, उसमें डॉक्टर संजय निषाद भी कह रहे हैं।
ये देखो, चुनाव के समय में तमाम लोग ऐसे वादा करते हैं, वादा तो टूट जाता है और हमारे समाज को मूर्ख समझते हैं, बेवकूफ़ समझते हैं, और सबसे ज़्यादा बेवकूफ़ माना जाता है निषाद समाज के लोगों को राजनीति में, लेकिन ऐसा नहीं है। और अब यह समाज समझदार हो गया है। ये अपने चुनाव चिन्ह पर और एक पार्टी की परिकल्पना, परिकल्पना जिस प्रकार से सनाफ मल्लाह माननीय mukesh sahani जी 2018 में पार्टी का निर्माण करके आज बिहार में सत्ता में शामिल है, अपने चुनाव चिन्ह नाव से लड़ करके, जैसे उन्होंने दो बार वो चुनाव हार चुके, लेकिन अपने चुनाव चिन्ह नाव निशान से लड़ करके सफलता भले उन्हें नहीं मिली, लेकिन चार-चार विधायक उनके बने। आज वो सत्ता।
भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं, जो लीडर हैं, सोशल मीडिया पर बहुत जगह पे चल रहा है, कह रहे हैं कि mukesh sahani जी जो हैं वो फूलन देवी के नाम से उत्तर प्रदेश में राजनीति कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
अब फूलन देवी तो हमारे निषाद अस्मिता की प्रतीक है और दुर्भाग्य से इस भाजपा सरकार ने उस बहन वीरांगना फूलन देवी जो हमारी नायिका है, जो हमारी सम्मान की प्रतीक है, अगर उनकी मूर्ति से जिन लोगों को नफरत है, आप कल्पना करो, अभी बोलिएगा मत आप बीच में, आप कल्पना करो जिस समाज को, जिन लोगों को, जिन नेताओं को, जिस पार्टी को हमारी बहन वीरांगना फूलन देवी से नफरत हो, उनकी मूर्ति से नफरत हो, उनकी मूर्ति न लगने देने की कल्पना जो लोग करते हो, जो ऐसा सोचते हैं, प्रयास करते हो, ऐसे लोगों को तो निषादों के गांव में घुसने का कोई अधिकार नहीं है। ये निषाद वंश के लोगों के अस्मिता का प्रतीक है, हर हाल में ये इनके सम्मान का जुड़ा हुआ मामला है। भारतीय जनता पार्टी और उनके समर्थक निषादों के गांव में तो अगर उनके अंदर जरा भी गैरत हो तो निषादों के गांव में उन्हें घुसना नहीं चाहिए, क्योंकि वो वीरांगना फूलन देवी का गांव है। और फूलन देवी
तो आपका कहने का मतलब ये है कि जो लोग फूलन देवी को नहीं मानते हैं, उनको आदर्श नहीं मानते हैं, उनको निषादों के गांव में भी नहीं घुसना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। तो जैसा भारतीय जनता पार्टी या अन्य जो पार्टियां हैं, तो क्या लग रहा है कि इस बार उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार बने? चुनावी माहौल है।
चुनावी माहौल है, निश्चित रूप से सरकार जिसे हम लोग चाहेंगे वो बनाएगा। हाँ, रहा सवाल है हमारी VIP party, अ, सरकार बनाने जितनी संख्या में उतना तो हमारे प्रत्याशी नहीं है। सरकार की मंशा के अनुरूप तमाम हमारे लोगों के पर्चे खारिज कर दिए गए और कुछ हमारे समाज के ऐसे दलाल लोग थे जो पर्चे खारिज करवा लिए। लेकिन आज की तारीख में हम जहां निषाद वंश के लोग वोटिंग करेंगे वो पार्टी सत्ता में जाएगी। और हमारे मुखिया का कहना है, सनाफ मल्लाह का कहना है, जहां हमारी पार्टी चुनाव लड़ रही है वहां हमारे लोग अपने प्रत्याशी को वोट देंगे और जहां हमारे लोग नहीं लड़ रहे हैं वहां हम जो वीरांगना फूलन देवी का सम्मान न करने वाले, अपमान करने वाले जो लोग हैं, उनकी मूर्ति से डरने वाले लोग हैं, जो हमारे प्रतीकों की रक्षा करने वाले लोग नहीं हैं, हम लोग उनको काहे वोट देंगे? हम उनको वोट करेंगे जो उन हमारे दुश्मनों को हराएगा।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो जैसा कि निषाद समाज जो जल, जंगल, जमीन, तालाब, नदी, नाले, ये जो इस तरह का जो व्यापार है, माननीय मंत्री जी mukesh sahani जी जो हैं बिहार में 90% सब्सिडी इस क्षेत्र में किए हैं। और मंत्री जी का नारा है कि गठबंधन नहीं तो वोट नहीं, वोट नहीं तो आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, गठबंधन नहीं तो वोट नहीं। तो जो अधिकार है, मंत्री जी कहते हैं कि मांगने से भीख मिलती है, अधिकार नहीं मिलता है। तो रिजर्वेशन या जो यहाँ पर जो रोजगार की व्यवस्था है वो लोगों के लिए हो, उस पर क्या कहेंगे?
देखो, रहा सवाल आरक्षण का, जब तक वो डरेगा नहीं तब तक वो सुनेगा नहीं। आई बात समझ में? हम लोग जो है राजनीतिक शक्ति का निर्माण कर रहे हैं। दुर्भाग्य से समय समय पर लोगों के चाल चरित्र चेहरे बदल जाते हैं। कुछ लोग अपनी उम्र का हवाला दे करके अपने निजी स्वार्थों के चलते समाज को बेच लेते हैं, पार्टी बेच लेते हैं, रास्ता बदल देते हैं, लेकिन ये समाज अपना रास्ता नहीं बदल रहा है। ये समाज आज भी उसी एक बात पर अडिग है कि हमें हमारा संवैधानिक हक हिस्सा आरक्षण मिलना चाहिए, हमारे समाज हमारे वंश के प्रतीकों की सुरक्षा होनी चाहिए और जिस समाज के, जिस वंश के सामाजिक और आध्यात्मिक हर प्रकार के उनके जो प्रतीक हैं मौलिक, उनकी जब तक सुरक्षा नहीं, वो समाज कभी भी टिकाऊ नहीं हो पाता, वो समाज कभी भी सफल नहीं हो पाता, वो समाज कभी भी कामयाब नहीं हो पाता। हमारे समाज को कामयाब होना है तो हमें जुब्बा साहनी का सम्मान करना चाहिए, हमें दशरथ मांझी के वंशज हैं उनका सम्मान होना चाहिए, हमें कोलंबस वास्को डी गामा के हम लोग वंशज हैं तो हमें हमारी नाव का सम्मान होना चाहिए। इस देश को समृद्ध बनाने वाला ये जो चुनाव चिन्ह नाव है इसका सम्मान होना चाहिए। हम बहन वीरांगना फूलन देवी के वंशज हैं। हमारे मुखिया कहते हैं कि कोई राम को मानता, सबका अपना अपना आस्था का विषय है, इसमें कोई ज़बरदस्ती की बात नहीं है। कोई राम को मानता है, कोई रहीम को मानता है, हम फूलन देवी को मानते हैं, हम फूलन देवी के वंश के लोग हैं, हम फूलन देवी को अपना आदर्श मानते हैं। तो जो हमारे आदर्शों का सम्मान नहीं कर सकता वो हमारा वोट कैसे लेगा भाई?
बिल्कुल, बहुत सही बात है। ये कह रहे हैं कि हमें हमारे सम्मान की बात होनी चाहिए, हमारे नाव की बात होनी चाहिए, हमारे फूलन देवी आदर्श की बात होनी चाहिए, तो ये बहुत ज़रूरी है समाज के लिए, कहीं ना कहीं सम्मान की बात है। चलिए ए, एक बात आप ये बताइए हमें कि ये शाहगंज विधानसभा जो 365 है, यहाँ पर ऐसे ऐसे बाहुबली हैं जो चार चार बार लगातार विधायक बने हैं, तो क्या इस बार नाव भारी पड़ रही है?
निश्चित रूप से नाव भाई भारी रहेगी। और देख लेना, इतना वोट है हमारा। अभी आपने हमारी वो बात सुना था कलम का कैडर, अगर सिर्फ हमारे लोग एक तरफ आ जाएंगे बस, हमें और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। निश्चित रूप से हम लोग चुनाव जीत रहे हैं आप यहाँ का।
चलिए, बहुत बढ़िया है। आपको जो है अभी से जो है बधाइयाँ हैं कि यहाँ पर शाहगंज विधानसभा 365 से VIP party जो है अपने प्रत्याशी को भारी मतों से जो है विजयी बना करके विधानसभा में भेजने का यहाँ की जनता काम करेगी। आप जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए वीआईपी न्यूज़। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।